अस्सलाम वालेकुम, आज डेट है फर्स्ट अगस्त और आज हम बात करने जा रहे हैं ADANI POWER लिमिटेड की। तो नाइन्टी फाइव रुपीज़ का ये शेयर है, नाइन्टी फाइव रुपीज़ पर ट्रेड कर रहा है अभी। अगर आप इसका वीकली पैटर्न देखें, चार्ट पैटर्न, तो आप देख सकते हैं माइनस टू परसेंट का इसने नेगेटिव रिटर्न दिया है। वहीं अगर मंथली देखा जाए तो मंथली में भी फिफ्टीन परसेंट का नेगेटिव रिटर्न है। वहीं अगर आप ईयरली चार्ट पैटर्न देखें तो ईयरली में वन सेवेंटी टू परसेंट का इसने पॉजिटिव रिटर्न दिया है अपने इन्वेस्टर्स को। वहीं अगर हम बात करें कि ये कंपनी काम क्या करती है, इसका काम क्या है, तो आप देख सकते हैं ये है इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ADANI POWER की। वहीं अगर आप देख सकते हैं इसमें ये जो कंपनी है ये पावर से रिलेटेड जो सर्विस है अपनी प्रोवाइड करती है। इनके प्लांट्स हैं, पावर प्लांट्स, जैसा कि आप देख सकते हैं प्लांट्स, इनका ऑपरेशनल जो प्लांट है एक ये गुजरात में है, वहीं दूसरा महाराष्ट्र में है, राजस्थान में भी है, कर्नाटका में भी है, गुजरात में एक दूसरा है ये। वहीं अगर अपकमिंग पावर प्लांट्स की बात करें तो इनका जो प्रोडक्ट प्रोजेक्ट है जो अभी काम चल रहा है वहाँ पर, तो अपकमिंग में एक झारखंड का प्रोजेक्ट है जिसमें सोलह सौ मेगावाट की कैपेसिटी के साथ पावर प्लांट जो है तैयार किया जा रहा है। वहीं एमपी में तेरह सौ बीस मेगावाट के पावर के साथ जो है प्लांट तैयार किया जा रहा है, प्रोजेक्ट हो रहा है। वहीं गुजरात में देखें तो गुजरात में भी इनका पावर प्लांट का जो काम है वो अभी चल रहा है, कर्नाटका में भी है, राजस्थान में भी है। तो इस तरीके से ये कंपनी अभी ग्रो कर रही है। वहीं अगर आप वैल्यूएशन की बात करें तो इस कंपनी का इस इस कंपनी की जो सेक्टर है पावर सेक्टर, उसका जो पी रेशियो 19.39 है। वहीं इस कंपनी का जो पी रेशियो 29.11 है, ऑलरेडी सेक्टर के पी रेशियो से ज़्यादा है, जो कि अच्छी चीज़ नहीं है। वही सेक्टर का जो पीबी रेशियो है वो 2.34 है और इस कंपनी का पीबी रेशियो 2.80 है, जो कि ऑलरेडी ज़्यादा है, ये भी अच्छी चीज़ नहीं है। अगर आप फाइनेंशियल की बात करें तो फाइनेंशियल आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो 2019 में नेट प्रॉफिट जो निगेटिव में था minus nine hundred eighty four crore rupees, twenty twenty में वो बढ़ के negative return minus two thousand two hundred seventy four crore हो गया। वहीं 2021 में इनका पॉजिटिव जो है नेट प्रॉफिट हुआ है इनका, जो कि 1269 करोड़ है, जो कि अच्छी चीज़ है। वहीं अगर आप शेयर होल्डिंग पैटर्न्स की बात करें तो शेयर होल्डिंग पैटर्न्स आप देख सकते हैं, प्रमोटर के पास 74% की शेयर होल्डिंग पैटर्न है। वहीं आप देख सकते हैं कि 74 में से 21% वो प्लेज है, यानी अभी गिरवी रखी हुई है, जो कि अच्छी चीज़ नहीं है, सही ठीक चीज़ नहीं है ये। वहीं फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास 17.07% की होल्डिंग है। वहीं अगर आप बात करें जो नॉर्मल पब्लिक है, जो रिटेल इन्वेस्टर है, उनके पास 7.96% की होल्डिंग है।
अगर टेक्निकल रेटिंग की बात करें तो according to moneycontrol technical rating अभी भी बियरिश है, यानी कि स्टॉक और भी नीचे जा सकता है। वहीं अगर हम कम्युनिटी सेंटीमेंट की बात करें तो 60 परसेंट जो लोग हैं moneycontrol के यूज़र वो ख़रीदने की सलाह दे रहे हैं, वहीं 20 परसेंट लोग इसे बेचने की सलाह दे रहे हैं, वहीं 20 परसेंट लोग इसे होल्ड करने की नसीहत दे रहे हैं। तो ज़्यादातर लोग इसे अभी भी ख़रीदने की सलाह दे रहे हैं। वहीं अगर ब्रोकरेज रिसर्च की बात की जाए तो किसी ब्रोकर फर्म ने अभी तक कोई भी टारगेट इसमें सेट नहीं किया है। अगर इंट्रिंसिक वैल्यू की बात करें तो अकॉर्डिंग टू tickertape अभी कोई भी इंट्रिंसिक वैल्यू की डेटा अवेलेबल नहीं है। रिटर्न वर्सेस एफडी अगर देखें तो एफडी से अच्छा का रिटर्न ये कंपनी नहीं दे रही है। डिविडेंड भी कुछ खास नहीं है इस कंपनी का। एंट्री पॉइंट के लिहाज से अभी भी आप इसमें एंट्री कर सकते हैं। कंपनी में ऑलरेडी रेड फ्लैग है, तो अगर आप एंट्री करते हैं तो बहुत ही सोच समझ के करिएगा। तो ये थी वीडियो ADANI POWER पे। वीडियो कैसी लगी, अगर थोड़ी सी भी इंफॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। खुदा हाफिज़।